तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आप एक ऐसे कैंडिडेट जो परमानेंट work from home ढूंढ रहे हो तो आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ, जिसमें आप घर बैठे आप ये काम कर सकते हो। और ये एक गवर्नमेंट वेबसाइट है जिसमें आप बहुत ईजिली, आपने सुना होगा आधार कार्ड सेंटर वाला, और आपका जो यू डी ए आई, मतलब आपका जो unique identification authority of India, जो यहाँ से आपके आधार कार्ड बनते हैं, उसके साथ आपको यहाँ पर काम करने का मौका मिल रहा है। यहाँ पर आपकी सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगी, और यदि आपके पास लैपटॉप नहीं है तो यहाँ पर आपको गवर्नमेंट द्वारा ही लैपटॉप दिया जाएगा काम करने के लिए work from home में। आपके पास सैलरी कितनी होने वाली है, आपका जो प्रोसीजर है सिलेक्शन होने का वो कैसे होने वाला है, इसमें ज़्यादा टफ कंपटीशन भी नहीं है यदि आप चाहते हो work from home करना, और कौन-कौन सी आपकी दो जॉब प्रोफाइल होने वाली है। तो इसमें आपका सिंपल सा आधार सेंटर जो होता है, आपको घर बैठे आपको इनरोलमेंट का जो होता है, जैसे इनरोलमेंट में आपको आ, बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती है, एटीन प्लस में बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती है, जैसे डेट ऑफ बर्थ हुआ, एड्रेस हुआ, नाम हुआ, और बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती है, वो बहुत सारी चीज़ें होती है। उसके अलावा एक है चाइल्ड इनरोलमेंट, जिसमें बच्चों के आधार कार्ड से रिलेटेड जो भी जानकारी होती है वो अपडेट करनी रहती है। तो यही सारी चीज़ें हैं, कैसे आपको फॉर्म भरना है वो सारी चीज़ डिटेल में बताऊंगा। उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी जानकारियाँ मिलती रहेगी। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक आधार जो आपका गवर्नमेंट वेबसाइट है उसके साथ काम करने का मौका मिल रहा है, जिसकी जो वेबसाइट है वो आपने कहीं ना कहीं सुनी होगी, U D A I, unique identification authority of India के साथ आपको काम करने का मिल रहा है, जिसमें आपको एनरोलमेंट का काम होने वाला है और मोस्टली जो काम है वो अपडेशन का काम होने वाला है। जैसे कुछ भी आधार कार्ड में अपडेट होता है, फिर चाइल्ड एनरोलमेंट होते हैं, चाइल्ड एनरोलमेंट में बच्चों की बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती है, और हर टाइम और हर दिन हर घंटे कितने लोगों का जो चीज़ें अपडेट होती रहती हैं। तो ये आपको काम करना है कंपनी के साथ मिलके। या आपने यहाँ पर ट्वेल्थ पास कर रखी है तो आप इजीली ये फॉर्म भर सकते हो। और इसके आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो कैसा है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ पर आपका ना तो कोई असेसमेंट टेस्ट होने वाला है और ना ही आपका कोई इंटरव्यू होने वाला है। यहाँ जस्ट आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है प्रॉपर तरीके से, एक एक चीज़ आपको सही से डाल के आपका रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जैसे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है तो आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ट्रेनिंग स्टार्ट होती है तो आप ट्रेनिंग एक दिन में भी, दो दिन में भी, आठ दिन में भी आप अपनी ट्रेनिंग ख़त्म कर सकते हो। ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद क्या होगा, ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद आपका जो यू डी आई की जो वेबसाइट है उस पर हर पंद्रह दिन में आपके टेस्ट होते हैं ट्रेनिंग से रिलेटेड। यदि आपने ट्रेनिंग बहुत अच्छे से ले ली तो आप वो टेस्ट एक बार में ही क्लियर कर लोगे, वरना आप सेकंड टाइम भी दे सकते हो टेस्ट, तीन से चार पाँच कितनी बार भी आप टेस्ट दे सकते हो। तो एक दो बार में भी आप टेस्ट क्लियर कर सकते हो। जैसे टेस्ट आपका क्लियर हो जाएगा तो आपको वहाँ से काम मिल जाएगा, और काम मिलने के बाद आप अपना घर बैठे काम कर सकते हो आधार कार्ड अपडेशन का, जिसमें आपकी जो सैलरी है वो आपकी थर्टी थाउजेंड आपकी सैलरी होने वाली है। तो फॉर्म कैसे भरना है वो आपको मैं गूगल पे एकदम जेन्युइन वेबसाइट के जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है उससे आपको फॉर्म भर के दिखाऊंगा, तो वो आप देखते चलिए। तो स्क्रीन पे चलते हैं।
आपको गूगल खोल लेना है। गूगल पे आपको जो आधार कार्ड की वेबसाइट है, आपको जस्ट आधार कार्ड भी आप लिख दोगे तो आपकी जो वेबसाइट है वो खुल के आ जाएगी। तो आपकी जो वेबसाइट है वो है आपकी यू I D A I. तो ये आपके आधार कार्ड की वेबसाइट है। आधार कार्ड की वेबसाइट पे सबसे फर्स्ट वाली पे आपको क्लिक करना है और आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर लैंग्वेज आपको हिंदी सेलेक्ट करनी है, इंग्लिश समझ आती है तो इंग्लिश भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। हिंदी जैसे सिलेक्ट करोगे तो आपके सामने यहाँ पर आपका जो मेन पेज है वो मेन पेज आपका आधार कार्ड का खुल के आ जाएगा। यहाँ पर जो आधार कार्ड की जो सारी जानकारी है वो सारी जानकारी आपके सामने खुल के आ जाएगी और जो आपको कैसे फॉर्म भरना है और कहाँ कहाँ आपको जाना है वो आपको मैं वर्ड टू वर्ड बताता हूँ। तो जैसा आप यहाँ पर आगे बढ़े, आगे बढ़ने के बाद आपका ये पेज खुल चुका है। पेज खुल गया है। पेज खुलने के बाद आप यहाँ पर आधार कार्ड अपनी सारी जानकारी देख सकते हो कि आधार कार्ड को अपडेट करें, आधार समय कैसी है। यहाँ पर आप मोदी जी का देख सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ भी नहीं करना है, आपको जाना है यहाँ पर सबसे ऊपर थ्री लाइन पे। ये जो आपकी थ्री लाइन दिख रही है, इस थ्री लाइन पे आपको जाना है। आप यहाँ पर वेबसाइट देख सकते हो, government of India, unique identification authority of India. तो यहाँ पर थ्री लाइन मेन्यू पे जाना है आपको। मेन्यू पे जाओगे तो मेन्यू पे जाने के बाद आपको आपके कुछ इस प्रकार के ऑप्शन दिखेंगे। मेरा आधार, यू I D के बारे में जाने, इकोसिस्टम, मीडिया और संसाधन एवं संपर्क एवं सहयोग। तो आपको जाना है इकोसिस्टम में। इकोसिस्टम में जाओगे तो इकोसिस्टम में आपको फोर्थ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, प्रशिक्षण, परीक्षण एवं प्रमाणन। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने जो प्रशिक्षण, परीक्षण और प्रमाणन है उसका सारी जानकारी आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। कैसे कैसे आपको काम करना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएगी। या आप पढ़ सकते हो बैठ के। फॉर्म कैसे भरना है, लिंक कहाँ मिलेगी वो आपको मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ। तो यहाँ पर आपको नीचे जाना थोड़ा सा। नीचे जाने के बाद आपको थर्ड जो आपकी जो है वेबसाइट उस पर क्लिक करना है। जो लिंक दिख रही है थर्ड वाली उस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक PDF फॉर्मेट खुलेगा। PDF फॉर्मेट खुलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर आपका जो है पूरा जो एग्जामिनेशन का है वो सारी चीज़ें आपके यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टेस्ट ऑपरेशन सर्टिफिकेट 2022 टेंथ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियरली ट्रेनिंग कंटेंट सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। आपको कैसे फॉर्म भरना है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप आए, यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके पास तो नहीं है, तो आपको यहाँ पर करना है क्रिएट न्यू न्यू यूज़र पे। जैसे न्यू यूज़र पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सबसे आप पहले देख सकते हो how to apply. How to apply पे आपको पढ़ लेना है सारी चीज़ें कि कैसे आपको अप्लाई करना है। हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में, इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में आप यहाँ पर इजीली पढ़ सकते हो। और आगे की जो प्रोसेस है वो कंटिन्यू यहाँ पर देख सकते हो, सेंटर डिटेल देख सकते हो, सैंपल ऑफ सर्टिफिकेट, आपको ऐसा सर्टिफिकेट मिलेगा, आप काम करोगे तो सारी चीज़ें आपको डिटेल में देख सकते हो। और यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड से नंबर जो लिंक है वो यहाँ पर आपको डालनी है, तभी आगे आपकी जो चीज़ें वो सारी प्रोसेस में होती जाएगी और सारी चीज़ें आपको वेट आगे आगे सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यही आपको बताना था। आप यहाँ पर काम बहुत अच्छे से कर सकते हो और अपनी ट्रेनिंग के साथ टेस्ट दे के पास होके यहाँ पर काम आप स्टार्ट कर सकते हो। तो होप सो आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। चीज़ें समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।